सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से। कृष्ण की शरण में आकर भक्त नया जीवन पाए हैं, इसलिए गोवर्धन पूजा का दिन हम सच्चे मन से मनाते हैं। घमंड तोड़ इंद्र का प्रकृति का महत्व समझाया, उंगली पर उठाकर पहाड़ वो ही रक्षक कहलाया। ऐसे बाल गोपाल लीलाधर को शत शत प्रणाम। बंसी की धुन पर सबके दुख वो हरता है, आज भी अपना कन्हैया कई चमत्कार करता है। जग की रक्षा करने एक उंगली पर पहाड़ उठाया, उसी कन्हैया की याद दिलाने गोवर्धन पूजा का पावन दिन आया। आप सभी को गोवर्धन पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। Aaj Ka Panchang चौदह नवंबर दो हज़ार तेईस दिन मंगलवार, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत द्वितीय तिथि प्रारंभ हो जाएगी। अनुराधा नामक नक्षत्र रात्रि तीन बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत ज्येष्ठा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से चार बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट से बारह बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा वृषभ राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य तुला राशि पर रहेंगे। आप सभी को गोवर्धन पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं। वैदिक पंचांग के अनुसार कार्तिक शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि तेरह नवंबर सोमवार को दोपहर दो बजकर संतावन मिनट से शुरू हो चुकी है और चौदह नवंबर दो हज़ार तेईस यानी आज मंगलवार को दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट पर समाप्त होगी। उदय तिथि को देखते हुए इस साल गोवर्धन पूजा आज मनाई जाएगी। गोवर्धन पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर बयालीस मिनट से सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। शुभ मुहूर्त की कुल अवधि दो घंटे नौ मिनट की है। इस बार गोवर्धन पूजा के दिन शुभ योग बन रहे हैं। गोवर्धन पूजा पर शोभन योग प्रातः काल से लेकर दोपहर एक बजकर संतावन मिनट तक है। वृश्चिक राशि चौदह नवंबर दो हज़ार तेईस दिन मंगलवार। नए रास्ते पर चलते हुए अपने साहस पर भरोसा करें। बच्चों या दादा दादी को आपकी देखभाल की जरूरत पड़ सकती है। दूसरों के साथ अपनी रचनात्मकता शेयर करें और खाली समय या रोमांस का आनंद लें। जुए या जोखिम से बचें। अपनी समझदारी पर विश्वास करें और आप संतुलित व संतुष्ट महसूस करेंगे। आज आपके सितारे आपको अनंत संभावनाएं प्रदान करेंगे। अधिक संवेदनशील होने की वजह से आप निराश हो सकती हैं। गलतफहमी दूर करनी है तो अपने मनोभाव व्यक्त करें। जीवन आपको वो सुनहरे मौके दे रहा है।
जीवन आपको जो सुनहरे मौके दे रहा है उन्हें दोनों हाथों से बटोरें। जीतने वाले लोग अलग चीजें नहीं करते, वो चीजों को अलग तरह से करते हैं। व्यवस्थित दिनचर्या रह सकती है आपकी। तरक्की के लिए कोई द्वार खुल रहा है, सिर्फ अत्यधिक मेहनत की जरूरत है। विद्यार्थी को भी आशा के अनुरूप परिणाम मिलने से सुकून और खुशी मिलेगी। घर में रिश्तेदारों का आना जाना लगा रहेगा। आपके द्वारा किए गए अच्छे कामों के कारण नुकसान को टाला जा सकता है। जरूरत होने पर मार्गदर्शन मिलेगा, लेकिन जो काम पूरे नहीं हो रहे हैं उन पर ध्यान देने की ध्यान देने की वजह से निराशा बढ़ेगी। काम की क्वालिटी बेहतर करने की कोशिश करें। लॉ क्षेत्र से जुड़े लोगों को महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। रिलेशनशिप से जुड़े निर्णय की वजह से परिवार के लोगों को तकलीफ हो सकती है। पेट संबंधित इन्फेक्शन होने की संभावना है, ध्यान रखें। सावधानियां, जल्दबाजी और लापरवाही में कोई भी निर्णय न लें। किसी भी असमंजस्य की किसी भी असमंजस्य की स्थिति में परिजनों से विचार विमर्श करना उचित रहेगा। वाहन अथवा किसी महंगे उपकरण के खराब होने से बड़ा खर्चा सामने आ सकता है। दोस्तों तथा रिश्तेदारों के कार्यों में हस्तक्षेप करने से बचें। बात करते हैं लव लाइफ की। रोमांस और अंतरंगता इस समय आपको उत्साहित कर सकते हैं। इसका आनंद लेने के लिए आपको भी प्रयास करने चाहिए। जुआ और अन्य बुराइयां आपको आर्थिक हानि पहुंचा सकती हैं, इसीलिए बुद्धिमत्ता से काम लें। आपके जीवन का यह नया चरण उत्तेजना और चाहत का संकेत दे रहा है। जीवन में मिलने वाले सुनहरे मौके को हासिल कर लें, इससे पहले कि यह मौके आपके हाथ से छूट जाए। बस काम वासना और आवेश की अधिकता से बचें। अपने साथी से मिलने से पहले उसके लिए लव का प्रतीक लाल गुलाब ले जाना ना भूलें। बात करते हैं करियर की। यह समय कल्पना से हकीकत में आने और मेहनत करने का है। अगर आप राजनीति में जाना चाहते हैं तो इस खेल को पहले अच्छे से समझ लें। नए अवसर के लिए अपनी जीवन शैली और आदतों में थोड़ा सा बदलाव करें। व जुआ, लॉटरी आदि से बचें। आज आपके दरवाजे पर कई मौके दस्तक दे रहे हैं और आपको वित्तीय समृद्धि मिलने की भी संभावना है। अगर आप व्यापारी हैं तो रिश्तों के अनुसार आज आपको लाभ होगा। आपको नई नौकरी भी मिल सकती है। याद रखें, पैसे की कमी सभी बुराइयों की जड़ है, लेकिन अधिक देर होना अच्छाई का प्रमाण पत्र नहीं है। बात करते हैं सेहत की। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, सिर्फ अपनी दिनचर्या को सकारात्मक बनाकर रखें। कईयों को पेट संबंधित इन्फेक्शन की संभावना है, पर यह छोटी सी ही समस्या रहेगी। आज का उपाय, आज आप गोबर की गोवर्धन पर्वत की आकृति बनाएं। इसके बाद उसकी पुष्प, धूप, दीप इत्यादि से पूजा आराधना करें।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।